नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। आईपीएल ऑक्शन 2021 18 फरवरी को होगा। ऑक्शन में सभी टीमें कुछ ऐसी खिलाड़ियों पर बोली लगाने वाली हैं जो टीम के लिए अहम साबित हो सकते हैं। ऐसे में ये देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि आरसीबी की टीम ऑक्शन में किन किन खिलाड़ियों पर बोली लगाएगी। आरसीबी उन खास टीमों में से है जो एक बार भी आईपीएल का खिताब नहीं जीत पाई है। बेंगलुरु की टीम के पास पर्स में पैंतीस दशमलव नौ करोड़ रुपए हैं। ऐसे में हो सकता है कुछ महंगे खिलाड़ी भी इस फ्रेंचाइजी के साथ जुड़ सकते हैं। Virat Kohli कप्तानी वाली आरसीबी इस बार ऑक्शन में किन किन खिलाड़ियों पर बोली लगा सकती है, उस पर नजर डालते हैं। Royal Challengers Bangalore को एक बेहतरीन ओपनर बल्लेबाज की दरकार है जो देवदत्त पडिक्कल का पूरे टूर्नामेंट में अच्छे से साथ दे सके। आरसीबी ने एरन फिंच को रिलीज कर दिया है। ऐसे में फ्रेंचाइजी ओपनर को लेकर ऑक्शन में बोली लगाएगी। बैंगलोर एलेक्स हेल्स और डेविड मलान जैसे बल्लेबाजों को टीम में शामिल करने की रणनीति अपना सकती है। देवदत्त पडिक्कल के साथ ये खिलाड़ी बतौर ओपनर टीम के लिए अच्छा कर सकते हैं। आरसीबी की टीम के पास Virat Kohli, एवी डिविलियर्स जैसे धाकड़ बल्लेबाज हैं जो बीच के ओवरों में तेजी से रन बना सकते हैं, लेकिन इन दो खिलाड़ियों के ना चल पाने के बाद बेंगलुरु की टीम मुसीबत में फंस जाती है। ऐसे में ऑक्शन के दौरान फ्रेंचाइजी एक अनुभवी बल्लेबाज को टीम में शामिल करने के लिए बोली लगा सकती है, जिससे टीम का मिडिल ऑर्डर और भी मजबूत हो सके। ग्लेन मैक्सवेल और स्टीव स्मिथ को लेकर फ्रेंचाइजी रणनीति तैयार कर सकती है। क्रिस मॉरिस को भी फ्रेंचाइजी फिर से साइन कर सकती है। इसके अलावा श्रीलंका के तिसारा परेरा आरसीबी के लिए आदर्श हो सकते हैं। आरसीबी के पास युजवेंद्र चहल, वॉशिंगटन सुंदर जैसे स्पिनर हैं जो टीम के लिए शानदार साबित हुए हैं, लेकिन फ्रेंचाइजी एक और स्पिनर को टीम में शामिल जरूर करना चाहेगी। CSK ने भज्जी को रिलीज किया है। ऐसे में टीम आरसीबी ऑक्शन के दौरान अनुभवी स्पिनर हरभजन सिंह पर बोली लगा सकती है। आरसीबी की टीम के पास तेज गेंदबाजों का अच्छा पूल है और पिछले सीजन में तेज गेंदबाजों ने ठीक-ठाक प्रदर्शन किया था। उम्मीद कम ही की जा रही है कि आरसीबी किसी महंगे बॉलर को अपने साथ इस सीजन में जोड़ेगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।